हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि neemkarolibaba कौन हैं? दोस्त, आज हम आपको neemkarolibaba के चमत्कारों के बारे में बताएंगे और यह भी बताएंगे कि कैसे इनका नाम neemkaroli पड़ा। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। दो, दोस्तों और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्त, मान्यताओं के अनुसार baba का जन्म सन 1900 के आसपास उत्तर प्रदेश के अकबरपुर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और baba neemkaroli के पिता दुर्गा प्रसाद शर्मा ने उनका नाम लक्ष्मी नारायण रखा था। दोस्तों, महज 11 वर्ष की उम्र में ही baba का विवाह करा दिया गया था। कुछ समय पश्चात उन्नीस सौ अंठावन में baba ने अपने घर को त्याग दिया था। गृह त्याग के बाद baba पूरे उत्तर भारत में साधु की भांति विचरण करने लगे थे। इस समय के दौरान उन्हें लक्ष्मण दास, हांडी वाला baba और तिकोनिया वाला baba सहित कई नामों से जाना जाने लगा था। दोस्तों आइए आज हम आपको बताते हैं कि आखिरकार किस घटना की वजह से इनका नाम neemkarolibaba पड़ा। दोस्तों, baba से जुड़े अनगिनत किस्सों में अगर इस किस्से का जिक्र ना किया जाए तो बहुत कुछ अधूरी सी लगती है। दोस्तों, इस घटना के बाद से ही baba का नाम neemkaroli या Neemkaroli के नाम से जाना जाने लगा। दोस्तों, एक बार baba ट्रेन में फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में सफ़र कर रहे थे। जब टिकट चेकर ने पाया कि baba के पास टिकट नहीं है तो कुछ देर बाद neemkaroli गांव के पास baba को ट्रेन से उतार दिया गया। baba ट्रेन से थोड़ी दूर पर ही अपनी चिमटा धरती में गाड़ कर बैठ गए। ऑफिसर द्वारा ट्रेन को चलाने का ऑर्डर दिया गया, लेकिन ट्रेन एक इंच भी अपनी जगह से न हिल पाई। जब बहुत प्रयास करने पर भी ट्रेन नहीं चल पाई तो एक लोकल मजिस्ट्रेट जो baba को अच्छी तरह से जानता था, उसने ऑफिसर को baba से माफ़ी मांगने और उन्हें सम्मानपूर्वक अंदर लाने को कहा। ट्रेन में सवार अन्य लोगों ने भी मजिस्ट्रेट का समर्थन किया। ऑफिसर ने baba से माफ़ी मांगी और सभी लोगों ने baba को ट्रेन में बैठने का आग्रह किया। baba के ट्रेन में बैठने के कुछ ही पलों में इंजन स्टार्ट हो गया और ट्रेन चल पड़ी। और इस प्रकार से baba का नाम neemkaroli पड़ा, क्योंकि यह जो घटना थी ये neemkaroli गांव में हुआ था। दोस्तों, baba से जुड़े ऐसे अनेक चमत्कार हैं जो आपको सुनने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको उन्हीं कुछ चमत्कारों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, इनमें से एक और चमत्कार था जिसमें कुएं का खारा पानी भी मीठा पीने योग्य हो गया था। तो दोस्तों, baba neemkaroli जी का जन्म फर्रुखाबाद में हुआ था। कहते हैं कि फर्रुखाबाद में एक कुआं था जिसका पानी बहुत खारा होता था। एक बार baba फर्रुखाबाद की यात्रा पर थे।
किसी ने baba को बताया कि यहाँ के कुएं का पानी बहुत खारा है। तब बाबा Neemkaroli ने अपने एक शिष्य को कहा कि इस कुएं में एक बोरा चीनी डाल दो, पानी मीठा हो जाएगा। और वास्तव में उस कुएं का पानी मीठा यानी पीने योग्य हो गया। दोस्तों, ऐसे ही इलाहाबाद में भी एक घटना देखने को मिलती है, जब baba का एक भक्त baba के चमत्कार के बारे में बताता है। दोस्तों, उसने बताया कि 40 साल पहले रात में वे कहीं जा रहे थे और वे अपना रास्ता भटक गए। अचानक उनको अंधेरे में एक गुफा दिखाई दी जहां उजाला हो रहा था। जब वे गुफा के पास गए तो उन्होंने देखा कि गुफा के अंदर महाराजा जी बैठे हुए थे। महाराजा जी ने उन्हें भोजन कराया और उसके बाद कहा कि तू रास्ता भटक गया है, तुझे उस तरफ जाना है। वे महाराजा जी के कथानुसार 15 से 20 कदम आगे गए तो उनको जिस गांव में जाना था वो वहां पहुंच गए। जब उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो वहां ना तो गुफा थी और ना ही महाराजा जी थे, सब baba की लीला थी। दोस्तों, ऐसे ही एक और घटना देखने को मिलती है कि जब baba ने बारिश ही रोक दी थी। दोस्तों, हनुमानगढ़ी के मंदिर का निर्माण कार्य चल रहा था। एक दिन जबरदस्त वर्षा प्रारंभ हो गई थी जो रुकने का नाम नहीं ले रही थी। तभी baba जी ने अपने कुटी से निकले और खाली जल भरा और घटाओं को आकाश की तरफ देखते अपने भक्त से बोले, पूरन, ये बड़ी उग्र है, बड़ी उग्र है। संभवतः इशारा पास के मंदिर की शीतला देवी की ओर था। तभी महाराज जी ने ऊपर देखते हुए अपने दोनों हाथों से अपने विशाल वक्ष से कंबल हटाते हुए गर्जन के साथ बोले, पवन तनय बल पवन समाना। और देखते ही देखते तेज हवा बादलों को उड़ा ले गई, वर्षा थम गई और आसमान साफ हो गया। दोस्तों, ऐसे ही एक चमत्कार baba के एक भक्त के साथ हुआ जो नैनीताल की रहने वाली थी। दोस्तों, नैनीताल की श्रीमती विधा शाह ने एक दिन मन में सोचा कि महाराज आप सबके घर आते हैं, मेरे घर भी आओ किसी दिन, पर संकोचवश कह नहीं पाई। उनका घर बाजार में था और घर के सीढ़ियाँ सकरी थीं। Baba का डील डोल देखकर उनको लगा कि baba के लिए ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ना मुश्किल होगा, इसलिए संकोचवश वो baba से कुछ न कह पाई। लेकिन baba अचानक से उनकी मन की बात जान जाते हैं। दोस्तों, baba उनसे कहते हैं कि हम तेरे घर आए हैं, तू मंदिर में हवन करवा। उन्होंने मंदिर के पुजारी से हवन का अनुष्ठान करवाया। जिस दिन पूर्णाहुति थी उस दिन वे प्रसाद लेकर घर आ रही थी तो देखा कि रास्ते भर एक दुबला पतला साधु उनके पीछे पीछे चला आ रहा है।
इससे उनको कुछ मानसिक परेशानी हुई। वे बराबर उनके पीछे चल रहा था। घर आने का रास्ता जो कि एक पंजाबी परिवार के घर से होकर जाता था, वहाँ विधाजी सीढ़ियों से ऊपर चढ़ गई। उस साधु को उनके पीछे देखकर पंजाबी परिवार की महिला ने उसे डांट कर भगा दिया। हालांकि उनकी समझ में नहीं आया कि वह साधु पीछा क्यों कर रहा है। इस घटना के कुछ समय बाद जब विधाजी baba के पास बैठी थी कि उनके मन में ख्याल आया कि baba ने घर आने की बात कही थी। उनके कहे अनुसार यह भी करवाया पर baba नहीं आए। इस पर baba तुरंत बोल उठे, हम तो आए थे पर तेरे यहाँ पंजाबी ने हमें भगा दिया। वे baba को पहचान न पाई। इस बात की उनको खुद पर बहुत ग्लानि हुई। baba तो किसी भी रूप में आपको मिल सकते हैं, बस आपको उनको पहचानना आना चाहिए। दोस्तों, बहुत सी ऐसी और भी घटनाएं हैं जो baba के चमत्कारों से भरी पड़ी हैं। दोस्तों, अगर आपको neemkarolibaba से प्यार हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।